एक भहेंकर हाथसा हुआ असरीय वेदना मैं अनुभव कर रहा हूँ और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछनों-कुछनों ने घवाया हैं जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है यह बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से भी परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ है सरकार के लिए ये घटना त्यंत घंबीर है हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाए गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बगसा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्होंने जिस त्वरा से इस परिथिति में अपने पास जो भी समसादन थे लोकों की मजद करने का प्रयास किया मैं यहां के नागरिकों का भी रुदय से अभिरंदन करता हूँ क्योंकि उन्होंने इस संकट की घड़ी में चाए ब्लड डोनेशन का काम हो चाए रिश्क्य आपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन परता था बनने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की है मैं इस शेत्र के नागरिकों अभी आदर पुर्वक नमन करता हूँ कि उनके सैयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वबस्ताएं रिस्क्य आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो यातायात का काम तीज गती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभी चारी दुरूप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दुख की घड़ी में मैं हाँ स्थान पर जाकर के सारी चीजों को देख कर का आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरी थे उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदरा को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सकती दे कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले मुझे पूरा विस्वास है कि हम इन गटनाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी व्यवस्थाओं को भी और जितना नागरीकों की रक्षा को प्रात्मिक्ता देते हुए आगे बढ़ाएंगे दुख की घड़ी हैं हम सब प्रार्षना करें इन परिजनों के लिए